हेलो माई डियर एस प्रेंट्स यूपी टीजीटी पीजीटी का एक्जाम अब पकड़े का रफ्तार क्यूंकि उत्तर प्रदेश सिक्षा सिवा चैन आयूग की जो अध्यक्ष पद था वो प्रोफेसर किर्थी पांडे मैं दौरत भर दिया गया है पोस्ट परा चुकी है तो अब आपकी परिक्षा आपके जो टीचर्स बनने के जो एस्प्रेंट्स है हमारे हाँ उनकी अब सपनों को हकीकत के रंग मिलेंगे इसमें हम देखेंगे आज इंगलिश सब्जेक्ट के लिए और इंगलिश सब्जेक्ट क्या होती है थ्री स्ट्रेटजीज जिसके बेस प सब्जेक्ट के लिए हैं लेकिन यह ऐसे थ्री स्ट्रेटजीज हैं कि जिसको अगर आप कोई भी ऐस्प्रेंट्स कोई भी कैंडिडेट अगर इसको ट्रूली और फेद्फुली फालो करता है तो ही बिस्ट्रूली गेट सक्सेस इन एक्जाम हाउ अन्ड वाट अर्ड़ ट क्रेक करें एक्जाम को फर्स्ट पी युआई क्यूस प्रीवियस इयर्स क्वैस्ट्स सबसे पहले जो बिगत सालों में लास्ट इयर जतने भी एक्जाम हुए अगर आप उनके क्वैस्ट्स देख लें इड विल भी वेरी यूसफुल फार यू एफ एक्वैस्ट्स जब आ सब्सक्राइब के दिमाग में एक आइडिया बैठ जाता है और उसके बाद है प्रैक्टिस आप बोथ यानि पी वाइक्यूस एड एफ यू एफ एक्यूस अगर इन दोने को अपने श्लैबस को माइंड में रख करके हम लोग प्रैक्टिस करें डेली बिदाउट फ्रेंच लीब फ्रेंच लीब यू जानते हो ना कि इस्टेडी मन में आया किया नहीं तो नहीं किया बिना किसी मतलब के ही नो नो फ्रेंच लीब कांटीनिवस इस्टेडी चलनी चाहिए कांटीनिवस प्रैक्टिस होनी चाहिए ओके और कांटीनिवस जो प्रैक्टिस करता है वही एक दिए success गेन करता है तो पी वाई क्यूज यफ एक क्यूज को अगर मिला करके अपने slavis के according हम लोग practice करें तो आप इस exam को crack कर सकते हैं और आप अपने dreams को fulfill कर सकते हैं as a teacher आप इस job को पा सकते हैं जैसे का आप जानते हैं उतरप्रदेश शिक्षा सिवा चैन आयोग जो basic से लेकर higher तक के added जो higher added degree colleges हैं वहां तक के selection यही करेगा टीचर्स का तो हम तो यहाँ पर TGT PGT की ही TGT मतलब 9th और 10th class के टीचर्स के लिए होता है trained graduate teachers and PGT जो होता है post graduate trained teachers अब इसके लिए आपको कुछ materials भी चाहिए अगर आप मैदाने जंग में जा रहे हैं in the battlefield तो without weapons आप क्या कर पाएंगे वहां पर तो मैंने इसके लिए especially देखे ग्रामर के लिए language based जो होता है उसके लिए कोई prescribed book नहीं है जिस भी बुक से आपको समझ में आता हो आप उसको पढ़ लीजिए सारे chapters देख लीजिए grammar के language based जो भी है parts of space से लेकर के vocabulary तक और आपका इसमें हो जाएगा ठीक है आप उसको practice करते रहे प्रैक्टिस तो सब करना है लेकिन जो literature के लिए मेरे पास है मैं इसमें से आपको सबसे पहली बुक जो आती है भई सब कोई जानते हैं सुधीर के अरोरा this is the book अब तो काफी मोटी हो गई है जो first edition आया था जो मेरा selection हुआ था when I was selected in 2010 तो बहुत पतली सी बुक थी है और आज तो देख रहे हैं काफी मोटी हो गई है understand तो आप समझिएगा तो पहले तो आप इस पर depend करिए सुधेर के अरोरा जी को बहुत बच्चों का selection करवा रहे हैं वही तीन को आप इसको अच्छे से पढ़िए again and again read करिए और जो दूसरी बुक मेरे समझ में आती है एक समसामय घटना चक्र की आती TGT PGT करके ये this is the book very important है one liner के form में दिया गया है बहुत ही अच्छे से इसको भी understand किया गया इसमें भी आपको you can understand इसमें बहुत अच्छे वे में elaborately आपको इसमें पताया गया है matter को तो ये और तीसरी बुक जो मेरे समझ में आती है और जो बहुत बच्चे लाइक करते हैं ये है यूथ कंप्टीशन टाइम्स की English इसमें solve papers रहते हैं PY keys के लिए बहुत अच्छा है PY keys जो हमारे previous year questions है उसके solving के लिए this is very very important देखिए इन three books के अलावा अगर आप और सारी books पर जाते हैं आप जाईए आप तो free हुआ पढ़ें किसको न पढ़ें और उसके चक्कर में हम किसी को नहीं पढ़ पाते हैं और that's why we fail that's why we get failure we get failure हम अशफल हो जाते हैं हम असफलता मिल जाती है और उसको हम समझने कोशिस नहीं करते हम कह रहें यह कहीं बुक को 10 टाइम्स पढ़िए और टाइम मिले तो उतनी बार पढ़िए अगेन एंड अगेन पढ़िए आपको सेफलता दिला देगी यू विल गेट दा सक्सेस लेकिन टेन बुक लेकर के किसी भी एक बुक को आप नहीं पढ़ पाएंगे यू विल गेट अब फैल हो जाएंगे अडेस्टैंड तो आप ये थ्री बुक के बेस पर और एक ग्रैमर जिसमें अच्छे सो वकायर्स की प्रैक्टिस आप करते रहिए तो यू कैन इसली पास्ट इस एक्जाम वेरी इसली चुकि अब टीचर्स की रिक्वाइड है और ग यूपी गवर्मेंट ने योगी जी ने टीचर्स की जो कमी है उसको पूरा किया जाए तो मेरी बेस्ट भी सेज हैं कि अगर आप ये मेरा फोर्टीन इयर्स का एज गवर्मेंट टीचर करने का मेरा एक्स्पीरियंस है जो मैं आपको बता रहा हूं कि बहुत ज्यादा भट ये जौन मिल्टन, विलियम वर्ट्सवार्थ, जान गाल जोवर्दी इन चार राइटर्स को ध्यान में रख करके आप TGT देखर TGT और PGT में एक बेसिक डिफरेंट भी होता है what is that कि TGT के एक्जाम में you will find more questions based on grammar or language, in PGT more questions, कभी कभार तो ऐचा होता कि 70% questions in TGT are based on language, or grammar based and in PGT 70% questions are based on literature, because इसमें बहुत सारे authors होते हैं, हमारे total 17 authors हैं, 17 authors हैं, एक मैं बता दो हूँ, जैसे 10 English writers हैं, जिसमें ये 10 हमारे writers हैं, जो English writers हैं, थ्री Indian writers हैं इसमें, कमलादास, मुल्क राजानन, निजीम एस्गील, और 4 अमेरिकर writers हैं, रोबर्ट फ्रोस्ट, वाल्ड विट्वैन, अरनेस्ट हैमिंगवे, विलियम फॉल्कनर, ये 17 writers आपको पढ़ने हैं, तो यहां पर literature काभी हैं, पॉर्शन बहुत बढ़ा हो जाता है, और TGT में ग्रामर का पॉर्शन बहुत ज्यादा होता है, वह ज्यादा बेटी होता है, ज्यादा मार्ट आपको देता है, फिलहाल आप इसी बेस पर अपनी तयारी को दीजिए, और किसी भी, नेक्स्ट क्लास में हम आपको तो कितना है, अच्छा एक्जाम है, बहुत ही अच्छा है, मैं तो समझता हूँ, आज कि अगर इस परिवेस में देखा जाए, ये एक्जाम काफी ठीक है अपने सब्जेक्ट के लिहाज से, अगर आपको अपने सब्जेक्ट में इंट्रेस्ट है, और एक टीचर बन करके अपनी पहचान आप बनाना चाहते है, तो अगर आप टीचर बनना चाहते हैं, तो आप इन ही बेस पर प्रेक्टिस शुरू कर दीजिए, अगेन अगेन करिए, अगेन अगेन करिए, और तब तक बोरिंग मत होईए, जब तक आपको सक्सेश नमें लिए, यह मैं कह रहा हूँ, this is, I am speaking, this is my experience of 14 years, यह 14 years का मेरा experience कह रहा है कि प्रैक्टिस नेक्स अमैंड पर्फेक्ट, अगर आप जतना प्रैक्टिस करोगे, टेंडिडेट क्या करते हैं, उनको लगता है कि अरे, पढ़ते पढ़ते बोरिंग, मैं बोरिंग क्यों होते भई, आप आप इनको अपना फ्रैंड मालो ना, अरे टेंशन, टेंशन से टेंशन, दूर करो, टेंशन को पढ़िये ना, जिदने भी है उनको फ्रैंड की तरह, उनके वर्क्स, उनके जीवन की कोई अगर ऐसी कोई इवेंट है, या कोई ऐसी जो इवेंट है, जिसमें बहुत प्रैंज आया उनकी लाइफ में, तो आप उनको देखिए, उनसे आप जुड़िये, उनसे आप कनेक्ट करिए अपने आपको, आप देखेंगे कि एक्जाम बेरी इजी हो जाएगा आपके लिए, आप उनके वर्क्स और उनके कोर्स है, सिर्फ इसलिए मत रटिये कि मुझ आपको एक लोड नहीं लगेगा, बहुत ही एजी लगेगा, तो बस यही थी, थी, इस्ट्रैट्जी के, थी मंत्राज, थी पर्मुले जो है, इनके बेस पर आप, पी वाई क्यूज, एफ एक यूज, और प्रैक्टिस आप बोथ, और यह जो बुक्पकर मैंने बताया है, कटना चक्र, स्केरोरा, यूज, और एक ग्रामर, जो भी आप, ग्रामर की तो, बहुत सारी बुक्स हैं, अब उसमें किसी एक, इस्पेसल, अलाकि सब बुक्स में आपको ग्रामर की पोर्शन्स दिये गए हैं, तो अगर इतना ही सेफिसियंट है, आप इसको ही अच्छे से खुब, वर्क करिये, और जब भी आप वकायब तयार करिये, तो वकायब पढ़िये मत, वकायब जब भी बैठीए आप, एक पैन कॉपी ले करके, टेनी वर्ट्स तयार करिये, लेकिन आप उनको अच्छे से, खुब अच्छे से, उनके अन्टा नेम्स, अगर उसके कुछ आप रूट वर्ड जानते हैं, उसमें कुछ पकड़ पाते हैं, तो उससे पढ़िये, और इस तरह से आप देखिये का आपका सेलेक्शन होगा, मेरी बेस्ट विसेज हैं, जो भी एक्जाम होगा, जैसे भी एक्जाम होगा, आप लोग शियोरली पास करेंगे इस एक्जाम को, और अपने पैरेंट्स, अपना खुद का ड्रीम, फुल्फिल करेंगे, यही मेरी बेस्ट विसेज हैं, यही मेरी आप से सजेशन है, एडवाईज है, जो मेरे पास है, और मैं प्रैक्टिस भी करवाऊंगा, कुछ को एसनस का, टाइम तो बहुत कम रहता है, बढ़ ट् अच्छा लगे, तो आप इसको सेरली, लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, अपने फ्रैंस में इसको सेर करिए, और जो आपको प्राब्लम हो अगर इस सब्जेक्ट में, इस्पेसले इन इंग्लिस में, तो आप मुझसे बता सकते हैं, अगर मेरे अस्तर का होगा, तो करता हूँ, आप भी ट्राइ करिए, बाकि बहुत सारी चीज़ें, गौट के उपर भी छोड़ देना चाहिए, हमारे आपके जो हाथ में हैं, सिर्फ हमारे आपके हाथ में एक्षन है, हम एक्षन कर सकते हैं, फ्रूट हमारे आपके हाथ में नहीं है, बस डूओ योर करिए God will give you the right fruit understand TC पर इस class को यहाँ पर मैं end करता हूँ फिर next class में TGT और PGT को अलग करके यह practice set में जैसे भी होगा I will try to give you TC के साथ class को end करते है I hope कि आप यह वीडियो अच्छा लगेगा ठीक है thank you very much